कोटा शहर में लंपी रोग की वजह से नगर निगम की गौशालाओं से गायों की शिफ्टिंग का मामला अधर झूल में लटक गया है। यही कारण है कि बंधा गौशाला और कायन हाउस में क्षमता से ज्यादा गोवंश हो गए हैं। दरअसल शहर को कैटल फ्री बनाने के अभियान के तहत और जनता की हो रही परेशानी को निजात दिलाने के लिए जिला कलेक्टर डॉक्टर रविंद्र गोस्वामी द्वारा शहर में बेसहारा गोवंश को पकड़ने का अभियान चलाया गया, जिसके कारण नगर निगम की गौशालाओं में क्षमता से अधिक गोवंश हो गए। गौशाला में हुई अव्यवस्था को देखते हुए जिला प्रशासन ने सरकार द्वारा अनुदान प्राप्त करने वाली निजी गौशालाओं में 605 गोवंशों की शिफ्टिंग के आदेश जारी किए हैं। नगर निगम द्वारा 400 गोवंश की शिफ्टिंग करा दी गई है, लेकिन इसी बीच लंपी के केस सामने आने के बाद गोवंशों को पकड़ने और गौशालाओं में भेजने का अभियान रोक दिया गया।
अब जब तक लंपी पूरी तरह से ख़त्म नहीं होगी, चिकित्सा विभाग पूरी तरह से कह देगा कि अब लंपी रोग नहीं है, तब जाकर प्रयास करके 200 और ग्रामीण गौशालाओं में भेजेंगे, क्योंकि हमारे पास क्षमता से अधिक गौवंश भरा हुआ है। जब तक इनके लिए व्यवस्था ही नहीं है और पकड़ने का काम चालू कर देते हैं।